Hello friends, welcome in a fresh video of soul's desire. इस वीडियो में हम लोग हमारा अगला चैप्टर चैप्टर सिक्स देखेंगे, जिसका नाम है blood relation, हिंदी में रक्त संबंधी परीक्षा। तो रक्त संबंधी क्या होता है? अगर कोई हमारा रिश्तेदार है तो हम उन लोगों को उनके नाम से तो नहीं बुला सकते हैं, तो कुछ उसके लिए स्पेसिफिक वर्ड दिया गया है। जैसे कि अगर मेरी माँ की बेटी है और मैं मेरा माँ का बेटा हूँ तो मैं उसको बहन बोलूँगा या दीदी बोलूँगा। तो यह बस एक नाम है जिसके द्वारा हम लोग उसको नाम लेके नहीं बुलाते हैं। अक्सर यही सिखाया जाता है बड़ों का नाम नहीं लेना है। तो रिश्तेदार, अपने रिश्तेदार को हम लोग किस स्पेसिफिक नाम से बोलेंगे, यही होता है rakt - sambhandh. जैसे हो जाता है हम लोग अपने पिताजी के पिताजी को क्या बोलते हैं, दादा, और दादा के पिताजी को परदादा बोलते हैं। उसी प्रकार हम लोग जो होते हैं अपने दीदी का जो बेटा बेटी होता है उसको भांजा या भांजी बोलते हैं। अब देखिए कुछ इस प्रकार से रिलेशन बनते हैं। देखिए पहला नंबर में है माता या पिता का पुत्र। माता या पिता का पुत्र को हम लोग क्या बोलेंगे, भाई बोलेंगे। अगर उसी के जगह पुत्र नहीं होगा, पुत्री होगा, तो उसको हम लोग बहन बोलेंगे या दीदी बोलेंगे। भाई भी बोल सकते हैं, भैया भी बोल सकते हैं। अगर बड़ा होगा तो भैया, छोटा तो भाई। उसी प्रकार अगर बड़ी पुत्री है तो बहन और छोटी पुत्री है तो बड़ी पुत्री है तो दीदी बोलेंगे और छोटी पुत्री है तो बहन बोलेंगे। फिर देखिए माता और पिता का भाई क्रमशः या तो मामा या चाचा। अगर माता का भाई है तो उसको हम लोग माँ बोलेंगे, अगर पिता का भाई है तो उसको हम लोग चाचा बोलेंगे। माता और पिता की बहन, अगर माता की बहन है, माँ की बहन है तो मौसी बोलेंगे, अगर पिता की बहन है तो उसको हम लोग फुआ बोलेंगे। पांचवा देखिए माता और पिता की माँ क्रमशः नानी और दादी। अगर माँ की माँ है तो हम लोग नानी बोलेंगे, अगर पिता के पिता है तो हम लोग दादी बोलेंगे, ग्रैंड मदर। फिर माता और पिता के पिता, अगर माता के पिता है तो नाना बोलेंगे, अगर पिता के पिता है तो दादा बोलेंगे। फिर पुत्र की पत्नी, मतलब पुत्र की पत्नी जो हम लोग घर में बहू लाएंगे उसको क्या बोलेंगे, या तो बहू बोलेंगे या पतोहू बोलेंगे। फिर पुत्र की पत्नी। फिर देखिए आठवां नंबर, पुत्री का पति, मतलब मैं हमारे अगर बेटी होगी तो उसके पति को हम लोग क्या बोलेंगे, दामाद बोलेंगे, इंग्लिश में सन इन लॉ। पति और पत्नी का भाई क्रमशः देवर और साला। अगर पति का भाई है तो उसको वो उसकी पत्नी क्या बोलेगी, देवर बोलेगी। उसी प्रकार अगर पत्नी का भाई है तो उसको क्या बोलेगा, साला। अगर बहन है तो साली बोलेगी। देखिए आगे, पति और पत्नी की बहन क्रमशः ननंद और साली। अगर पति की बहन है तो पत्नी की ननंद लगेगी, अगर पत्नी की बहन है तो पति का साली लगेगी, सिस्टर इन लॉ। भाई की पुत्री, अगर मेरे बड़े भैया की पुत्री है तो वह भतीजी होगी।
और भाई का पुत्र भतीजा, अगर पुत्री हुई तो भतीजी, अगर पुत्र हुआ तो भतीजा। चाचा चाची का पुत्र पुत्री, चचेरा भाई या बहन। फुआ फूफा फुआ का पुत्र पुत्री, फुफेरा भाई या बहन। कजन सिस्टर इंग्लिश में एक ही वर्ड में हो जाता है कजन सिस्टर। मौसा मौसी का पुत्र पुत्री, मौसेरा भाई बहन, इसको भी हम लोग कजन ही बोलते हैं। फिर आगे है बहन का पति, बहनोई, ब्रदर इन लॉ, भाई की पत्नी, भाभी, भौजी, इस प्रकार से बोलते हैं। आठ अठारहवां एकलौता पुत्री या बहन आदि, एकमात्र पुत्री या बहन, इसको तो बहन ही बोलेंगे, अगर एक हो तो भी बहन, अगर एक से ज़्यादा है तो भी बहन। एकलौता पुत्र या भाई, एकमात्र पुत्र या भाई, ना भाई ना बहन स्वयं। अगर बोलेंगे मेरी माँ का ना भाई है ना बहन है तो मैं कौन हूँ, तो क्या मैं कौन हूँ, बेटा हूँ स्वयं एक। फिर देखिए अगला, दादी या दादा का पुत्र पुत्री, मतलब मेरे पिताजी के भाई बहन को हम लोग क्या बोलेंगे, चाचा बोलते हैं या फुआ बोलते हैं। फिर देखिए माँ के तरफ से दादी माँ, माँ के तरफ से दादी माँ। देखिए व्यक्ति, अगर हम लोग साधारण बोलचाल की भाषा का प्रयोग करते हैं तो व्यक्ति के अर्थ हम लोग पुरुष के अर्थ में व्यक्ति का उपयोग करते हैं, परंतु reasoning में ऐसा नहीं होता है। अगर साधारण में भी ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन व्यक्ति अगर कोई बोलता है तो आदमी लोग सोच लेता है कि कोई लड़का ही होगा, पुल्लिंग सोच लेता है, परंतु ऐसा है नहीं। जबकि reasoning में भी अगर हम लोग व्यक्ति बोलेंगे तो कोई पुरुष भी हो सकता है या फिर स्त्री भी हो सकती है। हम लोग अगर पुरुष भी मान सकते हैं और स्त्री भी मान सकते हैं, दोनों में से कोई भी हो सकता है। देखिए एक वंश के आधार पर हम लोग समझने का कोशिश करेंगे। ये हो गया दादा, ये हो गई दादी, फिर दादा का बेटा आपका पापा हो गया, फिर दादा का भाई मतलब दादा का बेटा होगा वो पापा का भाई होगा और पापा का बहन होगा। तो ये जो बेटा होगा वो इसको क्या बोलेगा, चाचा बोलेगा, और इसको क्या बोलेगा, फुआ बोलेगा। और इसकी जो पत्नी होगी उसको क्या बोलेगा, मम्मी बोलेगा। और अपना जो पत्नी होगा उसको पत्नी बोलेगा। फिर अगर इसका कोई बेटा हो गया या बेटी हो गया तो उसको भाई बहन बोलेगा। और ये जो दादा है इसका कोई अगर पोता हो गया तो उसको ये दादा जो है पोता बोलेगा, और ये बेटा क्या बोलेगा, बेटी बोलेगा या फिर बेटा बोलेगा। इस प्रकार से ये एक वंश हो गया। बस हम लोग को क्वेश्चन में यही बोलेगा, बेटा दे देगा, उसके बाद ये एरो किस और किस और किस और गया है वो बता देगा, फिर बोलेगा इसके और इसके बीच में क्या रिलेशन है, जिससे आपके पापा की मम्मी आपकी क्या लगेगी, तो हम लोग क्या बोलेंगे, दादी लगेगी। आइए उदाहरण देखते हैं। उदाहरण एक, ए बी की माँ है लेकिन बी ए का पुत्र नहीं है, बताइए कि बी ए का कौन है। देखिए हम लोग को क्वेश्चन बोल रहा है ए, क्वेश्चन उदाहरण नंबर एक है, जो ए है बी की माँ है, मतलब ए माँ है बी की। परंतु ये बोल रहा है कि जो बी है ए का पुत्र नहीं है, मतलब ये जो बी ए है बी का माँ है, मतलब या तो ये बेटा हो सकता है या तो बेटी हो सकता है। लेकिन क्वेश्चन में हम लोग को साफ बोल दिया है कि जो बी है ए का पुत्र नहीं है, मतलब बेटा नहीं है। तो क्या बचा हम लोग को? बेटी बचा, क्योंकि माँ का रिलेशन तो है दोनों में, माँ बेटे का। तो अगर बेटा नहीं हुआ तो बेटी होगा, बेटी के बीच में भी तो माँ और बेटे का रिलेशन होता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बेटी हो जाएगा। देखिए पुत्री, ऑप्शन नंबर चार में है पुत्री, बेटी को ही पुत्री कहा जाता है। फिर देखिए हमारा अगला उदाहरण, उदाहरण नंबर दो। किसी औरत की तस्वीर की ओर इंगित करते हुए शुभम ने कहा, वह मेरी माँ के पति की माँ की पुत्री है, बताइए कि वह औरत शुभम की कौन है। देखिए शुभम एक औरत एक तस्वीर में है, उसमें एक औरत है, उसकी ओर इशारा कर रहा है और क्या बोल रहा है। देखिए उदाहरण नंबर दो, ये हो गया शुभम। अब शुभम तस्वीर की ओर इशारा करते हुए बोल रहा है कि वह मेरे माँ की पति की माँ, मतलब शुभम का क्या हो गया? माँ हो गया। शुभम का माँ और माँ का पति की माँ, फिर पति की माँ की पुत्री है और माँ की जो है वह बेटी है, बेटी है। तो बताए कि वह औरत शुभम की क्या लगी। देखिए ये मान लीजिए कि ये क्या हो गया, शुभम हो गया। अब शुभम की माँ मतलब उसकी माँ यहाँ है, उसकी माँ यहाँ पर है, और जो माँ है उसका पति मतलब उसका पापा, शुभम का पापा, माँ की पत्नी क्या हो जाएगा, शुभम का पापा हो गया। फिर पापा की बोला गया है माँ, उसकी माँ क्या, ये हो गया दादी, उसकी माँ कौन हो जाएगा, दादी। शुभम के माँ की पति, फिर पति के माँ, तो उसकी दादी हो जाएगी। फिर बोला गया है दादी, माँ आ गया, फिर बेटी, तो दादी की बेटी क्या हो जाएगा, बहन हो जाएगा किसके, पापा के। तो जो बेटा है मतलब बेटा मतलब शुभम हो जाएगा। शुभम इसको क्या बोलेगी, उसकी मतलब माँ पति के माँ की बेटी को, ये हो जा रहा है, तो इसको क्या बोलेगी, फुआ बोलेगी, फुआ बोलेगी। मतलब अपने पिता के बहन को क्या बोलेगी, ये पूछा रहा है क्वेश्चन में हम लोग को, तो क्या बोलेगी, फुआ बोलेगी। देखिए ऑप्शन नंबर टू में है फुआ, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। फिर देखिए उदाहरण नंबर तीन, एक पुरुष का परिचय देते हुए सीमा ने कहा वह मेरी माँ के भाई का पुत्र है, बताइए कि वह पुरुष सीमा का कौन है। देखिए सीमा जो है वह इशारा कर रही है, वह मेरी माँ के भाई का पुत्र है, मतलब माँ, फिर आ जाएगा भाई, फिर आ जाएगा पुत्र, और ये हो गया ही सीमा। तो हम लोग को बोल रहा है कि इनके और इनके बीच में क्या रिलेशन है वो बताना है।
देखिए सीमा, सीमा की माँ, अगर इसको हम लोग सीमा मानेंगे तो इसकी माँ ये हो जाएगी, फिर माँ का भाई, इसकी मम्मी का कोई तो भाई होगा या बहन होगा। तो मम्मी के भाई अगर होगी तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, मामा बोलेंगे। अगर बहन होगी तो मौसी बोलेंगे। तो फिर बोला गया है भाई का पुत्र, मतलब इसके पुत्र, पुत्र को क्या बोलेंगे। देखो ये हो गया सीमा और ये उसकी मम्मी और ये उसका भाई और भाई का पुत्र, ये जो है इन दोनों में मौस, मो, मामा का रिलेशन हो रहा है। तो मामा का पुत्र को हम लोग क्या बोलेंगे, मतलब कजन ब्रदर बोलेंगे, मौसेरा भाई। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा ये चचेरा या ममेरा भाई, ये जो ऑप्शन नंबर एक है ये हो जाएगा। फिर देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है उदाहरण नंबर फोर। उदाहरण नंबर फोर, ए बी का भाई है, सी ए की बहन है, ई एफ का भाई है, एफ बी की पुत्री है, जी सी का पिता है। बताइए कि ई का चाचा कौन है। देखिए हम लोग को क्वेश्चन में बोल रहा है कि ए बी का भाई है, मतलब ए और बी, ए ये बहन हो जाएगा और बी क्या हो जाएगा, भाई हो जाएगा, भाई। और ये ए, ए बी का भाई है, ये भाई भी हो सकता है बहन भी हो सकता है, हम लोग भाई ही लेके चलते हैं। भाई का मतलब ये दोनों लड़का ही है, या ए लड़की भी हो सकता है लड़का भी हो सकता है, लेकिन बी को भाई ही बोला गया, मतलब ये लड़का ही है। फिर बोला गया है सी ए की बहन है, मतलब ए की बहन है सी, मतलब ये, ये क्या है, ए की बहन है। फिर बोल रहा है ई जो है एफ का भाई है, ई, ई हो गया एफ, ई एफ का भाई है, मतलब ये हो गया भाई, और ये भाई भी हो सकता है या बहन भी हो सकता है, ये भी भाई भी हो सकता है या बहन भी हो सकता है। फिर आगे बोला है हम लोग को जो जी है सी का पिता है, जी सी का पिता है, इधर हम लोग जी ले लेते हैं, सी का पिता है, ये हो जाएगा पिता। बताइए कि ई का चाचा कौन है। एक रिलेशन और है यहाँ पर, ई एफ का भाई है और एफ जो है बी की पुत्री है, एफ बी की पुत्री है, मतलब ये इसका पुत्र है, बी का पुत्र है।
इस प्रकार से तो हम लोग को बोला गया है, बताए कि ई का चाचा कौन होगा। देखिए ई यहाँ पर है, ये इसका क्या हो जाएगा, पापा हो जाएगा, क्योंकि ये बी जो है ए का पुत्र है, तो रिवर्स में पापा का रिलेशन हो जाएगा पापा, और ये जो है इसका भाई है या फिर बहन है। तो हम लोग को बोल रहा है कि इसका जो है चाचा कौन होगा, तो ए इसका चाचा होगा, या तो चाची होगी या तो चाचा होगा। हम लोग को क्वेश्चन में ये नहीं बोला गया है कि ये लड़का है या लड़की है, तो हम लोग इसी को मानेंगे। देखिए ए, और ये तो बहन है ए का, तो ये तो होगा नहीं चाचा, तो यही हो सकता है चाचा, तो हम लोग को क्या ए आंसर हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर सेकंड में ए है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। फिर देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है उदाहरण नंबर फाइव, यदि ए प्लस बी का अर्थ ए बी का पुत्र है, ए माइनस बी का अर्थ ए बी की पत्नी है, ए इंटू बी का अर्थ ए बी का भाई है, ए भागा बी का अर्थ ए बी की माँ है और ए बराबर बी का अर्थ ए बी की बहन है, तो के प्लस आई माइनस जे का अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा होगा। देखिए हम लोग को बोला गया है अगर प्लस का चिन्ह रहेगा, ए प्लस बी का चिन्ह रहेगा, तो जो ए हो जाएगा बी का पुत्र हो जाएगा। उसी प्रकार अगर ए माइनस बी रहेगा तो ए बी की पत्नी हो जाएगी। तो हम लोग को जो इक्वेशन दिया है उसमें प्लस और माइनस है, तो हम लोग जो गुना और भागा को यहाँ नहीं देखने वाले हैं। तो देखिए के प्लस आई लिखा हुआ है, फर्स्ट में जो है यहाँ पर के है प्लस आई है, मतलब जो पहले वाला है वह क्या हो जाएगा। देखिए ए बी का पुत्र है, मतलब जो पहले वाला है वह क्या हो जाएगा, बेटा हो जाएगा, ये बेटा हो जाएगा। और ये जो आई है वह या तो माँ होगा या तो पिता होगा। फिर उसी प्रकार यहाँ माइनस जे है, तो देखिए ए माइनस बी का क्या अर्थ है, ए बी की पत्नी है, मतलब ये जो है ये पत्नी है किसकी, जे की। मतलब आपके हिसाब से अगर इसका माँ, अगर माँ होगा तो उसका जो पति हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, आपके पापा हो जाएंगे। तो यहाँ पा पा, अगर ये पिता है तो पिता का तो पति नहीं होता है, तो ये कंफर्म जो है वो माँ ही है। तो हम लोग को एक रिलेशन मिल गया, ये हो गया के, ये हो गया आई और ये हो गया जे। ये माँ पापा और बेटा का रिलेशन है के प्लस आई माइनस जे का। तो हम लोग को यहाँ क्वेश्चन ऑप्शन दिया हुआ है जे जो है के का पिता है, देखिए जे के का पिता है, सही है। आगे देखिए जे के का पुत्र है, गलत है। जे के का चाचा है, यहाँ तो चाचा है ही नहीं, बस बेटा पिता और पापा है। जे के का भाई है, यहाँ पर बेटा पिता और पापा है तो भाई कहाँ से आ रहा है। तो ये जो ऑप्शन नंबर एक है ये सही हो जाएगा, जे के का पिता है, ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। आई होप जो वीडियो है आपको समझ में आया होगा। अगले वीडियो में हम लोग जो है इसका एक्सरसाइज करेंगे। Thanks for watching this video.